में ऑर्गन ट्रांसप्लांट मामले में एनओसी जारी करने की एवज में रिश्वत लेने के मामले में एसीबी रिमांड पर चल रहे आरोपी एसएमएस अस्पताल के सहायक प्रशासनिक अधिकारी गौरव सिंह और ईएचसीसी अस्पताल में ऑर्गन ट्रांसप्लांट कोऑर्डिनेटर अनिल जोशी के साथ ही अन्य आरोपी विनोद से पूछताछ में कई खुलासे सामने आए हैं। एसओजी ने आरोपियों की रिमांड अवधि खत्म होने के बाद सोमवार को फिर कोर्ट में पेश कर रिमांड पर लिया है। रिमांड पर लिए गए इन आरोपियों से पूछताछ के बाद अब एसीबी अधिकारी निजी अस्पतालों के डॉक्टरों से भी पूछताछ कर ऑर्गन ट्रांसप्लांट केसों के बारे में जानकारी जुटा रही हैं। सूत्रों की माने तो फर्जी एनओसी के तार नेपाल, बांग्लादेश और कंबोडिया से जुड़े हैं। निजी अस्पतालों के डॉक्टरों को भी इसकी जानकारी थी। अब तक की जांच में सामने आया था कि करीब एक हजार से ज्यादा एनओसी जारी की जा चुकी हैं, जबकि बीते एक साल में कमेटी की कोई बैठक ही नहीं हुई थी। एसीबी ने कमेटी में शामिल तीन डॉक्टरों के हस्ताक्षरों के नमूने लिए हैं। हस्ताक्षर के नमूनों को जांच के लिए एफएसएल भेजा जाएगा। एफएसएल रिपोर्ट के बाद ही तय हो पाएगा कि एनओसी पर किए गए हस्ताक्षर फर्जी थे या असली।